दोस्तों, डेंगू का खतरा तेजी से बढ़ रहा है। बच्चे से लेकर बूढ़े लोग इसकी चपेट में आ रहे हैं। डेंगू को हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है, क्योंकि डेंगू होने पर आपकी पूरी बॉडी दर्द करती है। डेंगू का बुखार बहुत तेज चढ़ता है। डेंगू के मरीज को इतनी ज़्यादा ठंड लगती है कि अगर आप उसे दो कंबल भी उड़ा दें तो भी उसे आराम नहीं मिलता है। डेंगू में दी जा रही दवाइयाँ भी कई बार मरीज को बुखार से आराम दिला नहीं पाती हैं। साथ ही डेंगू में प्लेटलेट्स भी डाउन होने लगते हैं, जिससे मरीज की कंडीशन और ख़राब होने लगती है। फिर डेंगू के मरीज का पाचन तंत्र भी कमज़ोर हो जाता है, जिस कारण खाना पचता नहीं है और भूख भी नहीं लगती है, जिससे शरीर में कमजोरी आती जाती है। किंतु आयुर्वेद में ऐसे कुछ उपाय हैं जिनसे आप डेंगू के बुखार, प्लेटलेट्स डाउन होना व शरीर में आने वाली कमजोरी से भी बच सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप इन समस्याओं से पीड़ित हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी स्पेशल होने वाली है। आप सभी को मेरा नमस्कार, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहें। तो अब चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, आप, आपकी फैमिली में कोई व्यक्ति या आपके सर्कल में कोई भी अगर डेंगू से पीड़ित है तो सबसे पहले अगर उसका कहीं से भी डेंगू का ट्रीटमेंट चल रहा है तो उसे चलने दीजिए। आप उसकी दवाइयाँ बिल्कुल भी बंद ना करें। आप उनके साथ ही वो भी कीजिए जो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों, पहले हम आपको डेंगू में होने वाले बुखार से बचने का रामबाण उपाय बताएंगे। तो दोस्तों, डेंगू में होने वाले बुखार से बचने के लिए आपको सुबह शाम खाली पेट ताज़े गिलोय का ताज़ा जूस पीना है। ये आपको हर प्रकार के बुखार से बचाएगा, फिर चाहे बुखार कितना भी पुराना क्यों ना हो, कोई भी बुखार क्यों ना हो, चाहे डेंगू, टाइफाइड, सीजनल बुखार ही क्यों ना हो, Giloy ka kadha आपको हर प्रकार के बुखार से निजात दिलाएगा। ये काढ़ा आपके हड्डी तक में से बुखार निकाल देगा। दोस्तों, यदि आपको Giloy ka kadha बनाना नहीं आता है तो हमने इस पर वीडियो बना रखा है, आप उस वीडियो को देखिए, जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस काढ़े को लेने में भी कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए जो हमने उस वीडियो में बताई हैं, आप उस वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, अब बात करते हैं प्लेटलेट्स बढ़ाने की और शरीर के कमज़ोर होने की, तो वो हम आपको अपने अगले वीडियो में बताएंगे। आपको कुछ दिनों बाद ही उन Videos के लिंक इसी वीडियो में ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उन्हें ज़रूर देखें।
आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और ये जानकारी दोनों अच्छी लगी होंगी और आपके लिए फ़ायदेमंद होंगी। तो दोस्तों, अब हमें आज्ञा दीजिए।